पनवाड शेत्र में कई दिनों से वर्षा की खेंच से किसान, व्यापारी समेत सभी वर्ग परिशान हैं, जिसको लेकर ग्रामिन शेत्र में वर्षा के लिए प्रातनाय और विभिन धार्मिक आईजिन किये जा रहे हैं। रवीवार को पनवाड कस्पा बंद रक कर घास भैरोजी की ढोल भमाके के साथ फूजा अचनकर कल्यान राय भगवान के विमान को दुमडिया खेडी हनुमान जी के मंदिर पर ले जाकर रामायन पाठ शुरू कर उज्जे निमनाई गई। सरपंच देवराज सिंग सोलंकी ने बताया कि शेत्र में कई दिनों से बारिश नहीं होने से खरीव की फसले मुर्जाने लगी है जिससे सभी व्यपारियों ने अपने अपने प्रतिष्ठान बंद रख कर दुमडिया खेडी चलेत दिवरिया समध खेडी हनुमान मंदिर धार्मिक स्थलों पर जाकर दालबाटिक चूर्मा बनाकर देवी देंताओं को भोग लगाया और भगवान से अच्छी बारिश की प्रात्ना की सुभह से ही ग्रामवासी उनी धोल के साथ घास भहरवजी की पूजा अर्चनकर राजमंदिर के कल्यान राय भगवान को विमान में विराजमान कर चार किलोमिकर दुमडिया खेडी धाम ले जाकर जहां विधीवत पूजन कर अखंड रमायन पाठ कर अच्छी बारिश की क पास्रिपोर्ट